YouTube Studio के Mobile App पर ऐसे Analytics मिलते हैं जिनकी मदद से अपने चैनल और वीडियो की Performance को बहतर तरीके से समझा जा सकता है YouTube Studio Mobile App के Dashboard पर चैनल के सभी Analytics की एक जलक दिखती है यहाँ पर चैनल के मौजूदा सब्सक्राइबर्स को देखा जा सकता है इसके अलावा पिछले 28 दिनों के दौरान मिले व्यूज की संख्या देखने का कुल समय और सदस्यता में आए बदलावों को भी देखा जा सकता है अगर आप अपने चैनल से पैसा कमा रहे हैं तो उसकी estimated revenue भी आपको यहीं दिखेगी इसके नीचे आपको सबसे नए वीडियो की performance और आम तौर पर आपके वीडियो की performance कैसी होती है इसकी तुलना करने वाली report दिखेगी नए वीडियो के views की संख्या, click-through rate और देखने में बिताए गए average समय की तुलना आपके वीडियो के आम तौर पर जो performance रहती है उसके साथ करके दिखाई जाएगी Analytics पेज पर आपको अपने चैनल और वीडियो की performance से जुड़ी ज्यादा जानकारी दिखती है ये जानकारी आपके पूरे चैनल और हर वीडियो के हिसाब से दी जाती है अपने किसी वीडियो की performance की जानकारी पाने के लिए स्टूडियो के मोबाइल अप में कोई वीडियो चुने, फिर Go To Video Analytics पर क्लिक करे Overview टैब पर आपको सबसे पहले अपने किसी चैनल या वीडियो की performance की समीक्षा करने के लिए insights दिखाई देंगे ये टैब आपके चैनल और वीडियो की हाल की performance के बारे में बहुत एहम जानकारी दिखाएगा साथ ही ये typical performance की तुलना में आपके views की संख्या, watch time और subscribers की संख्या भी दिखाएगा अगर आपके चैनल के लिए कमाई करने की सुविधा चालू है तो आपको estimated revenue भी दिखेगी Overview टैब के अलावा आपको reach, engagement और audience टैब भी दिखेगे अगर आप YouTube Partner कार्यक्रम का हिस्सा है, तो analytics में आपको अलग से एक revenue टैब भी दिखेगा ध्यान दे, analytics में मौझूद किसी भी कार्ड को क्लिक करके date range बदली जा सकती है चलिए, सबसे पहले reach टैब की बात करते है इस टैब में आपके मुख्य रूप से ये data पता चलता है कि आपके चैनल की पहुँच कितने दर्शकों तक रही और उन तक पहुँचने का तरीका क्या था इसमें impressions, click-through rate, views और unique viewers की संख्या शामिल है यूट्यूब पर जब भी कोई दर्शक आपके वीडियो के थमनेल पर जाता है तो उसे एक impression के तौर पर गिना जाता है click-through rate ये दिखाती है कि आपके वीडियो का थमनेल देखने के बाद average कितने दर्शकों ने आपके वीडियो पर क्लिक किया unique viewers tab उन अलग-अलग दर्शकों की estimated संख्या के बारे में बताता है जो set time period में आपका वीडियो देखने आते है reach tab आपके वीडियो के traffic source और उन platform के बारे में कई तरह की जानकारी देता है जो दर्शकों को आपके content पर भेजते हैं अगला है engagement tab इसमें viewer attention से जुड़ी जानकारी दिखती है जैसे की watch time, average view duration और playlists average view duration से पता चलता है कि किसी वीडियो को estimated कितनी देर तक देखा गया है इससे आपको ये जानकारी मिलेगी कि दर्शक अगले वीडियो पर जाने से पहले आपका वीडियो कितनी देर तक देखते है यहां मौझूद playlists और card data बताता है कि कौन से element आपके दर्शकों के हिसाब से ज्यादा पसंद करते है वीडियो लेगल पर भी यही वो जगा है जहां आपको audience retention से जुड़ी जानकारी मिल सकती है और likes dislikes के बीच तुलना की जा सकती है चलिए अब audience टैब के बारे में जानते है इसका इस्तमाल वीडियो देखने वाले दर्शकों के बारे में ज्यादा जानकारी पाने के लिए किया जा सकता है इस टैब में आपको चैनल पर returning and new viewers, unique viewers और subscribers के बारे में अलग-अलग जानकारी मिलती है अगर आपके पास channel memberships है तो आपको पिछले 28 दिन में subscribers की संख्या में हुए बदलाव की जानकारी भी दिखेगी ये data भी देखा जा सकता है कि आपके दर्शक YouTube पर कब-कब आते है इन सभी metrics की मदद से दर्शकों की संख्या के अलावा इस बात का भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि आपके channel में उनकी कितनी दिल्चस्पी है ये tab आपका channel देखने वाले दर्शकों के बारे में भी जानकारी देता है जैसे कि उनके gender, age group, location और वे कौनसी भाशा बोलते हैं हम आपको उन वीडियो और channel दिखाएंगे जिनें आपके दर्शक देखते हैं और आखिर में अगर आप YouTube Partner कार्यक्रम में शामिल है तो आपको analytics के अंदर additional revenue tab भी दिखेगा यहां IK data की समिक्षा की जा सकती है जैसे कि estimated revenue, RPM और playback based CPM आपको महीने की अपनी estimated revenue, top earning videos और आपकी revenue sources का breakdown दिखेगा साथ ही top ad types, transaction revenue और CPM के हिसाब से सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले देश इलाके भी दिखेंगे इन सभी data से आपको यह समझने में मदद मिलेगी कि आपके channel और video की performance पर किन बातों का असर होता है इस से आपके content strategy को बहतर बनाने में मदद मिलेगी नीचे दिये गए सहायता केंद्र के articles के link पर जाए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद